बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार धमाकेदार सब्ज़ी पुलाव की recipe, वेजिटेबल पुलाव की recipe लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। बहुत ही मज़ेदार recipe बनती है ये, आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और सिंपल सी recipe है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel. जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई recipe आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। चलिए स्टार्ट करते हैं कि हमने वेजिटेबल पुलाव कैसे बनाया। ये मैंने मटर लिए थे, हाफ़ कप के करीब मटर लिए हैं, हाफ़ कप करीब गाजर ली है, ये वन का आधी गोभी ली है मैंने और एक आलू लिया था। आलू ऑप्शनल है, अगर आप लेना चाहते हैं तो लीजिए, वरना स्किप भी कर सकते हैं और इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैंने सिर्फ एक लिया था। ये दो बॉयल्ड एग लिए हैं मैंने, एक भी ऑप्शनल है। और ये मैंने एक पाव के करीब चावल लिए हैं और दो टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और दो से तीन अदर टमाटर लिए थे मैंने, बारीक कट कर लिए थे, हरी मिर्चें कट कर ली थी। अब ये स्पाइसेस है, लाल पिसी हुई मिर्च है, हल्दी है, बिरयानी के फूल हैं, लाल कुटी हुई मिर्च ली है और ब्लैक पेपर है और गरम मसाला है और ये पिसा हुआ धनिया है, बाकी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है। ये सारे मसाले हमने हाफ ऑफ टी स्पून लिए हैं। सिर्फ लाल पिसी हुई मिर्च मैंने वन टेबल स्पून भर के लिए, बाकी सारे मैंने मसाले हाफ टी स्पून लिए हैं, हाफ टेबल स्पून सॉरी। अब ये हमने हाफ ज़रा सा थोड़ा सा घी लिया है। अभी हम सारी वेजीज़ को फ्राई करेंगे अपनी अच्छे से। ये पहले हमने बंद गोभी फ्राई करी है, क्योंकि बंद गोभी सेपरेट ही फ्राई करेंगे, सिर्फ हम फ्राई करके इसको निकाल लेंगे क्योंकि इसको गलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो इसलिए हम इसको अभी फ्राई करके निकाल लेंगे ऐसे ही। और ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, सॉफ्ट नहीं करेंगे, बस हल्की सी फ्राई करेंगे। फ्राई करके निकाल लेंगे ताकि ये क्रिस्पी सी रहे और बहुत ही मज़ेदार बनता है वेजिटेबल पुलाव। देसी स्टाइल में बना रही हूँ मैं, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और बहुत ही मज़ेदार बनता है। और बहुत सारी चीज़ें मैंने इसमें ऐड करी हैं, तो वेजीज़ वगैरह सब आप, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी आप लोगों को पसंद हो, जो जो वेजीज़ वो वो डाल सकते हैं। जो मुझे पसंद थी, मेरे घर में जो लोगों को सबको पसंद है, मेरे घर वालों को, वो मैंने ऐड करी है। तो जो आप लोगों को पसंद हो, आपके घर वालों को पसंद हो, आप लोग वो भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए हमारी बंद गोभी फ्राई हो गई है, हम इसको अब निकाल रहे हैं। सारी वेजीज़ को हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे, मटर, गाजर, और अब ये मटर और गाजरों को फ्राई कर लेंगे अच्छे से। मटर, गाजर, आलू, हम तीनों चीज़ों को ऐसे ही फ्राई कर लेंगे अच्छे से। बस ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे, बस हल्का सा पहले भी फ्राई करेंगे। फ्राई कर करके हम सारी चीज़ों को निकाल लेंगे। और हमने एक अदद प्याज भी ली थी, बारीक कट कर ली थी प्याज को।
इसी तरह हम सारी वेजीज फ्राई कर लेंगे और बहुत ही मज़ेदार बनता है ये पुलाव, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप लोग भी। और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर मेरी वीडियोज़ आप लोगों को रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो एक लाइक ज़रूर किया करें मेरी रेसिपीज़ देख के। और आप जो जो मुझे सपोर्ट करते हैं उन लोगों का बहुत शुक्रिया। तो आप लोग इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहिए और मेरी रेसिपीज़ को पसंद करते रहिए और आगे शेयर भी करते रहिए फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। अभी आपने सारी वेजीज़ देखें फ्राई कर ली है, आलू भी फ्राई कर लिए थे, बंद गोभी भी और मटर और वो भी। अभी हमने आधी प्याज ली थी, आधी प्याज लेके हम इसको फ्राई कर रहे हैं, हल्का सा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे। और बिरयानी के फूल लिए हैं हमने इसमें, थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं इस स्टेज पर, ज़ीरा और गरम मसाला भी। अभी हमारी प्याज सॉफ्ट हो जाएगी, बस हल्का सा इसमें कलर आने लगेगा तो हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे जो हमने पीस के रखा है। ये देखिए हमारी प्याज में हल्का हल्का सा कलर आने लग गया है। अब हम इसी स्ट्रेच के ऊपर लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल रहे हैं हम। टू टेबल स्पून हमने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया था भर के और अब इसमें ऐड कर दिया हमने। अच्छे से अब इसको खुशबू आने तक भूनेंगे लहसुन अदरक के पेस्ट को। उसके बाद हमने टमाटर और हरी मिर्चें जो कट करके रखी थी, दो से तीन अदद हरी मिर्चें ली थी, वो भी ऐड कर देंगे। अब मसाले भी इसमें ऐड करेंगे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट करने के बाद। नमक भी इसी में ऐड कर देंगे इसी दौरान, हल्का नमक इस टाइम डालेंगे और फिर पानी डालने के बाद नमक हम टेस्ट करेंगे अच्छे से। ये जो सारे स्पाइसेस निकाल के रखे थे अब हम सारे ऐड कर देंगे इसमें और इसको थोड़ा सा भूनेंगे। भूनने के बाद हल्का सा पानी डाल के इसको थोड़ी देर के लिए कवर करके रख देंगे तब तक, ताकि हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। सिंपल सा इजी सा पुलाव है, ये बहुत ही मज़ेदार बनता है, लेकिन इसी रेसिपी से बहुत ही आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही यम्मी बहुत ही मज़ेदार बनता है ये पुलाव। अब हल्का सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करके इसको कवर करके एक मिनट के लिए, एक से दो मिनट के लिए हम इसको रख देंगे। स्लो, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करेंगे, बस दरमियानी आंच पे रख देंगे ताकि हमारे टमाटर बस सॉफ्ट करने हैं हमें, टमाटर सॉफ्ट हो जाए हमारे।
अब हम टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। हमने तो एक से दो मिनट के लिए कवर किया था बस। अभी देखिए हमारे टमाटर अच्छे से सब चीज़ें सॉफ्ट हो गई हैं। हरी मिर्ची भी, टमाटर भी और प्याज भी। अब सारी वेजीज़ हम इसके अंदर डाल देंगे। सारी जो मिक्स सब्ज़ी हमने फ्राई करके रखी थी, सब चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे। अब इसको अच्छे से भूनेंगे। भूनने के बाद इसमें पानी डाल देंगे एक गिलास के करीब और सब्ज़ियाँ गलने तक हम तो पानी को तो पानी डाल के रख देंगे इसको। पानी आप अपने चावलों के हिसाब से ले सकते हैं, जितना आप चावल यूज़ कर रहे हैं। मैंने एक पाव लिए थे तो मैंने एक गिलास ही बस पानी लिया था, ज़्यादा पानी नहीं ऐड किया था मैंने इसमें। मैंने एक गिलास पानी ऐड कर दिया। अब मैं इसको कवर करके छोड़ दूँगी थोड़ी देर के लिए, ताकि मेरी सारी सब्जियाँ गल जाएँ अच्छे से। आलू, मटर और गाजर तीनों चीज़ें गल जाएँ हमारी अच्छे से। कवर कर देंगे हम इसको। अभी देखिए हमारी सब्जियाँ सारी गल गई हैं अच्छे से। मटर भी गल गए हमारे, टमाटर भी, सब चीज़ें गल गई हैं, आलू भी गल गए अब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावल ऐड करके अब इसमें नमक चख लेंगे हम। अगर नमक हमें कम लगेगा तो हम इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड कर देंगे और इसको फिर अच्छे से पकाएंगे इसका पानी खुश्क करने तक। अच्छी इसकी हाई फ्लेम हाई कर देंगे। हाफ फ्लेम हाई करने के बाद हमने इसको पका लिया था देखें अच्छे से। अब इसका पानी ड्राई हो गया है तो अब हम इसको कवर करके दम पे रख देंगे। आंच बिल्कुल स्लो कर देंगे अब और नीचे तवा लगा देंगे ताकि ये अच्छे से चावल दम हो जाए हमारे। अभी जो कच्चे हैं चावल थोड़े बहुत वो दम के अंदर हो जाएंगे। ये देखिए हमने फ्लेम बिल्कुल लो करी हुई है और तवा रख दिया है, कपड़ा भी लगा दिया था ऊपर ताकि अच्छे से दम हो जाए। अभी हमारे चावल दम हो गए हैं और अब ये जो हमने बॉयल्ड एग करके रखे हुए थे वो भी एग ऐड कर दिए हमने। थोड़े से हमने ऊपर से डेकोरेशन के लिए बचा लिए, बाकी और जो कट करके छोटे छोटे पीस करके हमने इसके ऊपर डाल दिए। ऑप्शनल है अंडे, अगर आप लोग लेना चाहें तो ले सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब ये हमारा देखें कवर हो चुका कर दिया था हमने। अब हमारे पुलाव अच्छे से दम हो गया है। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा, अच्छे अच्छे कमेंट्स भी कीजिएगा। लीजिए हमारा पुलाव तैयार है, बहुत ही मज़ेदार वेजिटेबल पुलाव है और अंडे भी हमने ऐड किए हैं। अगर अंडे आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। बहुत ही मज़ेदार वेजिटेबल पुलाव बना है।
और बहुत ही मज़ेदार लगता है इस तरह। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपी से। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और ये कबाब की रेसिपी भी इंजॉय की, कबाब की रेसिपी मैं नेक्स्ट रेसिपी डालूँगी। ये हमारे सीख कबाब हैं आलू के। आप लोग अगर इसकी रेसिपी देखनी है तो मेरी नेक्स्ट रेसिपी इसकी होगी, तो आप लोग ज़रूर वॉच कीजिएगा इसकी भी रेसिपी। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।